हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कुमार बिष्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा ऊष्मगतिकी का टॉपिक दोस्तों, अर्थात यहाँ पर आप देखेंगे THERMODYNAMICS दोस्तों। इसके आधार पर देखिए बहुत सारे क्वेश्चन आपके हमेशा ही पूछे जाते हैं, तो आप आराम से इत्मीनान से इन क्वेश्चन को देखेंगे और सभी क्वेश्चन को दोस्तों तैयार कर लेंगे। और देखिए वीडियो को शुरू करने के पहले छोटी सी एक दरख्वास्त करना चाहेंगे दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा दोस्तों, ताकि हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको प्रथम प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं। कॉपी और पेन आप ज़रूर निकालेंगे दोस्तों, ताकि आपको जो भी यहाँ पर महत्वपूर्ण फॉर्मूले मिलेंगे सभी को आप नोट करते जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि THERMODYNAMICS होती क्या है दोस्तों, ऊष्मगतिकी क्या होती है। ये दोस्तों आपकी विज्ञान की वह शाखा कहलाती है, या फिर आप कहें भौतिक विज्ञान की वह शाखा जहां पर आप ऊष्मा का अध्ययन करते हैं। ऊष्मा के द्वारा जो आपके बदलाव होते हैं दोस्तों उनके बारे में अध्ययन करते हैं, पढ़ाई करते हैं, स्टडी करते हैं। अब देखिए दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चनों को, किस प्रकार के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं इनके आधार पर। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपको दिखता है, किसी गैस पर कृत कार्य सर्वाधिक होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको गैस पर कहा गया है, तो गैस पर जो आपका किया गया कार्य होता है दोस्तों सर्वाधिक कौन से वाले प्रक्रम में होता है ये आपको बताना है। समतापी प्रक्रम में, या समदाबी प्रक्रम में, या सम आयनिक प्रक्रम में, या फिर रुद्धोष्म प्रक्रम में। सभी प्रक्रम दोस्तों पहले आपको पता होना चाहिए। देखिए थोड़ा सा आपको शॉर्ट में बताते हैं। समतापी का मतलब हो गया दोस्तों आपका ताप समान रहता है, अर्थात ताप में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। वैसे ही दोस्तों आपका समदाबी का मतलब होता है दाब में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। आप कार्य ऐसे करेंगे कि आपका दाब समान रहे। और वैसे ही दोस्तों आपका सम आयनिक में होता है आपका आयनों का, अर्थात जो आपके अंदर आयन होंगे दोस्तों उनका प्रकार नंबर आपका समान होना चाहिए। और वैसे ही दोस्तों आपका रुद्धोष्म में क्या होता है, इसमें दोस्तों आपकी ऊष्मा समान होनी चाहिए, अर्थात दोस्तों आपका ऊष्मा ना अंदर जाएगी ना ही बाहर बाहर आएगी। तो ये दोस्तों आपका अलग अलग प्रक्रम होते हैं। इनमें आपका सर्वाधिक जो यदि आपका गैस पर किया गया कार्य होता है तो वो आपका समतापी में होता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, किसी चक्रीय प्रक्रम में, पहले आपको चक्रीय प्रक्रम अर्थात दोस्तों साइक्लिक प्रोसेस पता होनी चाहिए क्या होती है। एक ग्राफ के माध्यम से आप देखिए दोस्तों, मान लीजिए आपने पी और वी में एक ग्राफ लिया, यहाँ पर एक बिंदु और एक यहाँ पर बिंदु लिया। अब इनमें दोस्तों आप यहाँ पर देखिए जो आपका कार्य होता है इनके बीच में इस प्रकार से मान लीजिए आपका होता है, ये दोस्तों एक प्रकार का चक्र बनता है। ए से लेके आप बी में गए, बीच में आपका बी है, फिर आप सी में गए, फिर आप डी में आ गए। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों कोई भी एक पदार्थ है जो पहले ए अवस्था से बी अवस्था में गया, फिर बी अवस्था से सी अवस्था में गया, फिर आपका सी से डी में आया, फिर डी से दोबारा से दोस्तों पुनः अपनी पूर्व अवस्था अर्थात ए अवस्था में आ गया। तो इसी को कहते हैं दोस्तों आप चक्रीय प्रक्रम। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो आंतरिक ऊर्जा होती है, आप इसे क्या बोलते हैं, आंतरिक ऊर्जा को डेल्टा यू से रिप्रेजेंट करते हैं आप। ये दोस्तों आपकी जीरो होती है, अर्थात जो पूरा किया गया कार्य होता है दोस्तों एक प्रकार से वो दोस्तों आपका ऊष्मा के बराबर हो जाता है। कहने का मतलब यदि आप मैथमेटिकली लिखें, आपको पता है दोस्तों प्रथम नियम से क्या होता है, क्यू बराबर अर्थात जो आपकी ऊष्मा दी दी जाती है कोई भी निकाय को, वो दो चीज़ों में खर्च होती है, डेल्टा यू आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाने में और प्लस दोस्तों आपका वर्क करने में। अब देखिए मान लीजिए आपका डेल्टा यू जीरो है तो इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, पूरी जो आपकी ऊष्मा है वो आपकी डब्ल्यू में बदल गई। तो ये महत्वपूर्ण वाला रूल होता है दोस्तों, डेल्टा यू बराबर जीरो आपका एक चक्रीय प्रक्रम के लिए होता है। तो यहाँ पर आपका कौन सा दिखता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका बी वाला दिखता है। देखिए निकाय द्वारा किया गया कार्य जो होता है निकाय को दी गई ऊष्मा के बराबर होता है, तो आप यहाँ पर टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आंतरिक ऊर्जा की अभिधारणा सर्वप्रथम प्रस्तुत की गई। आपको बताना है दोस्तों जो आपकी आंतरिक ऊर्जा आपने ऊपर देखी, आपकी जो इंटरनल एनर्जी आपने देखी दोस्तों डेल्टा यू, यह अवधारणा किसने दी कि आपका कोई भी आपका पदार्थ होता है, मान लीजिए आपका ठोस अवस्था में हो या फिर आपका द्रव अवस्था में हो या गैस अवस्था में हो, तो उसमें एक आंतरिक ऊर्जा होती है, हमेशा एक अंदर ही अंदर की ऊर्जा होती है। तो ये दोस्तों अवधारणा किसके द्वारा दी गई, कब दी गई आपको बताना है। तो ऊष्मगतिकी के प्रथम नियम के द्वारा या स्टोक के नियम के द्वारा या स्टीफन के नियम के द्वारा या वीन का नियम के द्वारा। ये दोस्तों आपका देखिए ऊष्मगतिकी का प्रथम नियम के द्वारा दी गई दोस्तों। इसमें कहा गया कि वही आपको बता दिया ऊपर हमने, Q बराबर डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू। जब दोस्तों मान लीजिए इसका प्रायोगिक तौर पर किया गया होगा तो उसमें आपका मान लीजिए कोई Q ऊष्मा दी गई होगी तो उसमें कार्य W हुआ होगा, लेकिन कुछ ऊष्मा ह्रास हुई होगी, क्योंकि वहाँ पर क्या क्या मिलेगा, Q आपका ग्रेटर होगा W से, तो इसका मतलब कुछ ऊष्मा हमारी लॉस हुई है। तो कहाँ पर हुई है वो दोस्तों आपकी अंतर ऊर्जा के रूप में आपकी लॉस होती है, तो उसी को आप दोस्तों इंटरनल एनर्जी कहते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक ऊष्मगतिकी निकाय को 100 जूल ऊष्मा दी जाती है तथा निकाय द्वारा 20 जूल का कार्य किया जाता है। तो आपको बताना निकाय की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कितना होगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए आप ध्यान देंगे थोड़ा सा, निकाय द्वारा किया गया कार्य, निकाय द्वारा का मतलब दोस्तों आपका W बराबर आपका क्या होता है, प्लस होता है। यदि निकाय पर होगा दोस्तों तो आपका W बराबर क्या होता है, आपका नेगेटिव होता है। तो हमेशा आप ध्यान देंगे, इन दोनों को बहुत ध्यानपूर्वक देखेंगे, क्योंकि निकाय के द्वारा कार्य किया जाएगा तो इसका मतलब ये आपका पॉजिटिव आपका W होगा। तो यहाँ पर आपको वही नियम लगाना है दोस्तों, प्रथम नियम लगाना है आपको। तो फॉर्मूला क्या था आपका, Q बराबर W प्लस डेल्टा U होगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको क्या निकालना है, आपको ये डेल्टा U बताना है। तो डेल्टा U बराबर आपका Q माइनस W हो जाएगा। तो डेल्टा U बराबर Q दोस्तों आपको 100 दिया है, W आपने देखा कि आपका क्या हो जाएगा दोस्तों माइनस, यहाँ पर W आपका पक्षांतर किया तो अपना आ, आपने तो यहाँ पर आपका माइनस फिफ्टी हो जाएगा प्लस फिफ्टी का। तो ये दोस्तों आपको क्या देगा, ये आपका 50 आपको देगा। तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों कौन सा हो जाएगा, सी वाला सही, तीन वाला सही हो जाएगा, 50 जूल हो जाएगा। यदि दोस्तों यहाँ पर आपको दिया रहता कि निकाय पर किया गया कार्य है तो वहाँ पर दोस्तों क्या हो जाता, ये आपका माइनस पचास हो जाता और यहाँ पर आप ले आते तो आपका प्लस में कन्वर्ट होता और ये पूरा कार्य कार्य में दोस्तों आपका ऊर्जा जो होती वो आपकी 150 हो जाती। तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, क्वेश्चन को आराम से पढ़ना है आपको, तभी आप जवाब दे पाएंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, ऊर्जा की सम विभाजन नियम के अनुसार प्रत्येक स्वतंत्र कोटि से संबद्ध प्रतिकण औसत आंतरिक ऊर्जा क्या होती है। आपको दोस्तों यहाँ पर देखिए आंतरिक ऊर्जा बतानी है प्रतिकण औसत, ये आपकी स्वतंत्रता की कोटि पर दोस्तों क्या होगी दोस्तों, one upon two R T होगी या three upon two R T होगी या three upon two K T होगी या one upon two K T होगी। ये दोस्तों आपकी one upon two R T हो जाएगी दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा आपका, पहला वाला सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक गैस निकाय चित्र आपको यहाँ पर देखिए नीचे फिगर आपको दिया गया होगा, अभी दिखाएंगे आपको। एक गैस निकाय को निम्न चित्र में के अनुसार आपको दिखाया गया है, मार्ग ए बी, बी सी तथा सी ए के द्वारा ले जाया जाता है, तो आपको संपूर्ण चक्र में नेट कार्य को बताना है। ये फिगर दोस्तों आपको दिया गया है, देखिए यहाँ पर आपको नेट कार्य बताना है, अर्थात आपको दोस्तों टोटल वर्क बताना है कितना हुआ। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर देखिए बार बार आता है क्वेश्चन, आप देखेंगे फिगर को दोस्तों। यहाँ पर देखिए किस प्रकार का है, ये आपका दोस्तों पी वी का ग्राफ है। तो पी वी के ग्राफ में दोस्तों जो आपका किया गया कार्य होता है हमेशा क्या होता है, वो दोस्तों आपका पी वी पर डिपेंड करता है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कार्य बराबर आपको पता होगा, कार्य बराबर दोस्तों क्षेत्रफल होता है, अर्थात दोस्तों यहाँ पर जो आपका एरिया है ये पूरा त्रिभुज का एरिया है दोस्तों, इस एरिया के बराबर होगा। और आप देखते हैं त्रिभुज दोस्तों एक प्रकार का समकोण त्रिभुज है, अर्थात दोस्तों एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो इसके लिए दोस्तों आपका जो फॉर्मूला होता है वो आपका होता है वन अपॉइंट टू, क्या होता है दोस्तों, आधार, आधार आपका क्या, क्या हो गया, मान लीजिए आपका वी हो गया, और गुणा दोस्तों आपका ऊंचाई होता है तो पी। तो ये दोस्तों आपका फॉर्मूला होता है मैथमेटिकली, तो यहाँ से आपने लगा दिया। अब दोस्तों आपको वी बताना है, वी कितना है दोस्तों आपका, वी बराबर देखिए यहाँ पर V two minus V one से निकाल लेंगे आप, क्योंकि आपकी केवल इतनी लंबाई आपको देखनी है भुजा की। तो ये आपका three V one minus V one करेंगे तो आपका टू वी वन आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा वन अपॉइंट टू गुणा टू वी वन, ये आपका आयतन आ गया गुणा। वैसे ही दोस्तों आप पी को निकालेंगे तो आपका देखिए यहाँ से लेके पी वन, पी यहाँ तक ले जाना है दोस्तों आपको, तो यहाँ, यहाँ पर आपका फोर पी वन है, यहाँ पर आपका पी वन, तो पी वन को आप फोर पी वन में से घटाएंगे तो आपका थ्री पी वन बचेगा, तो, तो थ्री पी वन आपका दोस्तों दाब आ गया। अब देखिए दो से दो आपने काट दिया तो बचा क्या दोस्तों आपका, ये बचा आपका three P one V one, अर्थात दोस्तों आपका three P one V one दोस्तों आपका बचा। तो यही दोस्तों आपका वर्क डन हो जाएगा, कार्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका तीन वाला सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप आराम से मैथमेटिकली निकाल लेते हैं। जब भी दोस्तों आपको कार्य देखना होगा क्या देखेंगे आप, आप क्षेत्रफल को दोस्तों देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, त्रिपरमाणुक गैस की विशिष्ट ऊष्मा अनुपात गामा क्या होगा। विशिष्ट ऊष्मा अनुपात आपको बताना है दोस्तों गामा काहे के लिए, त्रिपरमाणुक गैस के लिए दोस्तों। ये आपका 1.40 होगा या 1.333 होगा या 1.67 होगा या फिर 1 होगा। ये दोस्तों आपका यहाँ पर होता है 1.33 दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, इंजन की दक्षता को हो सकती है, क्या हो सकती है दोस्तों आपको बताना है इंजन की दक्षता, मतलब आपका एक इंजन होता है दोस्तों उसकी एफिशिएंसी क्या हो सकती है आपको बताना है। शून्य से अनंत तक हो सकती है, या सदैव एक, या सदैव एक से कम, या फिर एक और दो के मध्य। ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए आप फॉर्मूला देख लेंगे तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। नीटा से आप रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों दक्षता को इंजन की। ये दोस्तों आपका होता है वन माइनस जो आपकी Q two upon Q one. अब देखिए यहाँ पर Q two upon Q one है क्या, आप देखिए क्यू वन दोस्तों आपकी है जो आपने ऊष्मा दी, और क्यू टू दोस्तों आपकी है जो ऊष्मा ली, अर्थात दोस्तों एक प्रकार से आप कह सकते हैं क्यू टू दोस्तों आपकी सिंक की ऊष्मा है, सिंक मतलब जो आपका ऊष्मा एब्जॉर्ब करने वाला होता है, और क्यू वन दोस्तों आपका जो स्रोत है अर्थात सोर्स है ऊष्मा का वो आपका क्यू वन है। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर होता है वन माइनस ये आपका अनुपात। तो यहाँ से आप क्लियर देखते हैं दोस्तों इनका मान कितना भी होगा आप देखते हैं ये आपका पॉजिटिव होगा और ये बहुत ही कम भी होगा दोस्तों, तब भी आपका एक से कम ही हमेशा ही दक्षता होगी। तो आप कहेंगे दोस्तों सदैव ही एक से कम होगी। तो ये यहाँ पर देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका तीन वाला सही हो जाएगा। और इसी के आधार पर दोस्तों आपका दूसरा वाला नियम भी निकलता है। दूसरा नियम कहता है दोस्तों ऊष्मगतिकी का कि कोई भी इंजन ऐसा इस प्रकार का नहीं हो सकता जो कि पूरा का पूरा दोस्तों एक प्रकार से दक्षता को सौ प्रतिशत दे। यदि आपका वन हो जाएगा तो इसका मतलब आपका यहाँ पर सौ प्रतिशत हो जाएगा, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं ऊष्मा का ह्रास होता है। तो यही कहता है, तो यही दोस्तों यहाँ पर से आपको पता लगता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, एक आदर्श इंजन 327 डिग्री सेंटीग्रेड तथा 27 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में कार्य करता है, तो आपको इंजन की दक्षता बतानी है क्या होगी। दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको पहले जो ऊष्मा दी रहती है हमेशा ही आप ध्यान देंगे, इसको आप कैल्विन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो देखिए पहला आपको जो Q1 दिया है, सोर्स की ऊष्मा दी है, वो दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगी, 327 को आप जब कन्वर्ट करेंगे दोस्तों कैल्विन में तो क्या हो जाएगा, 227 प्लस 273, 273 आप ऐड करते हैं दोस्तों तो ये आपका 600 आ जाएगा इतना कैल्विन में। और वैसे ही दोस्तों यदि आप इसको कन्वर्ट करेंगे 27 को तो आपका Q2 बराबर कितना आ जाएगा, ये आपका 300 आ जाएगा कैल्विन में। तो यहाँ से आपको दोस्तों दोनों मिल गए तो आराम से आप निकाल लेंगे। अभी आपको दक्षता वाला फॉर्मूला बताया था दोस्तों हमने, नीटा बराबर वन माइनस क्या करेंगे आप 600 अपॉन 300 और गुणा दोस्तों आपका 100 होता है, क्योंकि आप प्रतिशत को बता रहे हैं तो आप 100 से गुणा करेंगे। तो यहाँ से दोस्तों आपका अंदर क्या मिलता है आपको देखिए एक बट्टा दो मिलता है अंदर, सॉल्व करेंगे आराम से तो एक बट्टा दो आ गया अंदर गुणा सौ, तो इसका मतलब दोस्तों आपका एक बट्टा दो गुणा सौ का मतलब पचास प्रतिशत आपका आ गया। तो दक्षता दोस्तों कितनी है, फिफ्टी परसेंट है। ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भाप इंजन की दक्षता की कोटि क्या है। भाप इंजन की दक्षता की कोटि आपको बतानी है दोस्तों कित-, कितनी होती है, या आपकी अस्सी प्रतिशत या पचास प्रतिशत या तीस प्रतिशत या पंद्रह प्रतिशत। ये दोस्तों आपके यहाँ पर होती है अस्सी प्रतिशत। ऑप्शन नंबर पहला वाला सही हो जाएगा, एट्टी परसेंट दोस्तों होती है। एक क्वेश्चन दोस्तों आपका बहुत पूछा जाता है, आप ध्यान देंगे कि बताइए कौन से वाले इंजन की सर्वाधिक दक्षता होती है। वहाँ पर आपको डीजल इंजन दिया होगा या फिर आपको दोस्तों पेट्रोल इंजन दिया होगा और साथ ही साथ आपको भाप इंजन भी दिया होगा। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों आपका डीजल इंजन जो होता है उसकी दोस्तों सर्वाधिक दक्षता होती है, क्योंकि दोस्तों यह एक प्रकार से दाब के आधार पर कार्य करता है, तो वहाँ पर आपका बाहर से आपको ज़्यादा कार्य नहीं करना पड़ता है, तो ये आप ध्यान देंगे। तो ये रहे दोस्तों आपके बेहतरीन क्वेश्चन जो आपने यहाँ पर देखी, उम्मीद आपको समझ में आए होंगे दोस्तों। कोई भी आपको कन्फ्यूजन रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में comment कर सकते हैं, और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर शेयर करें दोस्तों, ताकि सभी लोगों तक पहुँचे और हमारे साथ बने रहेगा दोस्तों। ओके thanks, जय हिंद जय भारत।